Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग gtl infrastructure के बारे में डिस्कस करेंगे। वो तो वीडियो के थंबनेल एंड टाइटल देख के आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बेसिकली डिस्कस करेंगे क्या इसकी अपडेटेड स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स है एंड आज क्या हुआ है बेसिकली कंपनी में। लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम मेरा gtl infrastructure से रिलेटेड वीडियो देख रहे हैं उन लोगों के लिए एक बार ब्रीफली फंडामेंटल एनालिसिस कर दूंगा, क्योंकि कहाँ पर जाके वो लोग मेरा लास्ट वाला वीडियो ढूंढेंगे फॉर फंडामेंटल एनालिसिस। तो उन लोगों के लिए मैं एक बार ब्रीफली फंडामेंटल एनालिसिस कर दूंगा एंड बोल दूंगा कि कंपनी मतलब कंक्लूजन बोल दूंगा कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. तो गाइस पहले उसी से शुरू करते हैं, उसके बाद हम लोग मेन टॉपिक पे जंप करेंगे। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो gtl infrastructure की स्क्रीन यहाँ पे खुली हुई है, पेज खुली हुई है और यहाँ पे भी देख सकते हो कंपनी क्या करती है। बाकी मैक्सिमम चीज़ें कंपनी के बारे में नेगेटिव में ही देखने को मिलेगी। लेकिन देखो गाइस एक पॉइंट है कि कंपनी के अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखा जाए तो वो पॉजिटिव में है। कभी कभार ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी लॉस देती है, लेकिन कंपनी की high interest and high depreciation value के चलते कंपनी जो है वो end of the day मतलब end of the quarter loss ही देती है। और इसी के चलते एंड नेगेटिव अदर इनकम के चलते company end of the year loss देती है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो करंट डीटीएम में कंपनी की जो अदर इनकम है वो नेगेटिव में है एंड जो इंटरेस्ट है वो अराउंड 700 करोड़ के आसपास की है एंड डिप्रिसिएशन वैल्यू 518 करोड़ के आसपास। इसके चलते कंपनी जो है 1315 करोड़ की लॉस दे रही है करंट डीटीएम में ऑलरेडी। तो ऑलरेडी 1315 करोड़ की लॉस दे रही है, तो हो सकता है 2022 की फाइनेंशियल ईयर की जब फाइनल रिजल्ट निकले तो 2000 करोड़ प्लस की लॉस आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि देखो कंपनी एक भी क्वार्टर में प्रॉफिट नहीं देती है तो आराम से 2000 करोड़ प्लस की लॉस दे सकती है इन 2022 की फाइनेंशियल ईयर की रिजल्ट। और कंपनी की अगर देखा जाए तो लॉस धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है। देख सकते हो यहाँ पे लॉस की जो फिगर से पहले 100 करोड़ के आसपास की, उसके बाद 300, 600, अभी 1000 करोड़ प्लस की लॉस पोस्ट करती है ये कंपनी। बैलेंस शीट यहाँ पे आप लोग देख सकते हो रिजर्व और भी ज़्यादा नेगेटिव की तरफ जा रही है एंड कंपनी डेप्ट और भी ज़्यादा इंक्रीज कर रही है। उसके बाद अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पे देखोगे इस प्रमोटर्स की होल्डिंग 3% के आसपास है एंड बड़े प्लेयर्स जो है वो धीरे धीरे एग्जिट कर रहे हैं कंपनी से। 3 साल पहले पब्लिक की होल्डिंग लगभग लगभग 28% के आसपास थी, वो अभी इंक्रीज होकर 43% के आसपास हो चुकी है। यहाँ पे भी अगर पब्लिक में भी देखा जाए तो देखो जो बड़े रिटेलर है वो भी धीरे धीरे अपनी होल्डिंग को कम कर रही है, देख सकते हो यहाँ पे। तो गाइस कंक्लूजन पे आते हैं। अगर शॉर्ट टर्म ट्रेड लेना चाहते हो तो मैं यही बोलूँगा शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए आप लोग कंसिडर करके चल सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर शॉर्ट टर्म में ट्रेड लेना है तो अपने रिस्क पे लेना, क्योंकि लास्ट 6 मंथ्स के रिटर्न नेगेटिव में है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए तो मैं बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करने वाला हूँ। और अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है, अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है, क्योंकि देखो कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रॉफिट देती है, ठीक है, कंपनी में प्रॉफिट होती है, लेकिन कंपनी की high interest rate, negative other income and high depreciation value के चलते एंड ऑफ द क्वार्टर या end of the year loss देती है। तो अगर कंपनी के ऊपर भरोसा है कि फ्यूचर में कंपनी जो है और भी ज़्यादा ऑपरेटिंग प्रॉफिट दे सकती है एंड जो डेप्ट है वो रिड्यूस करके टोटली डेट फ्री कंपनी या तो फिर ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी बन सकती है। तो आप लोग डेफिनेटली पैसा लगा के चल सकते हो, उसमें मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा। लेकिन according to current fundamental state, जो करंट फंडामेंटल सिचुएशन है कंपनी की, उसके अकॉर्डिंग मैं बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड कर सकता हूँ फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। बाकी आप लोगों के ऊपर है, आप लोग जो मर्जी कर सकते हो, क्योंकि आफ्टर ऑल आपका पैसा है। तो गाइस अभी हम लोग हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज कंपनी में क्या हुआ है। वॉल्यूम एनालिसिस भी एक बार देख कर लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी जो है वो निफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर में लिस्टेड है। अगर आज के बारे में डिस्कस करें तो sixteen crore sixty four lakh forty thousand eight twenty five quantity में ट्रेड लिया गया है, जो कि बहुत ही सही क्वांटिटी निकल के आ रही है। Traded value thirty three hundred twenty eight lakh rupees, almost twenty nine lakh rupees के आसपास निकल के आ रही है। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी ऑलमोस्ट डेढ़ करोड़ के आसपास बाइंग ऑर्डर पेंडिंग है मार्केट प्राइस पे, और डिलीवरी परसेंटेज अपडेटेड नहीं है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे। उसके बाद अगर डिस्कस करें मेन पॉइंट के बारे में तो चलिए देखते हैं और ये भी देख लेते हैं कि ये जो वॉल्यूम है वो यहाँ पे तो नंबर्स में बहुत ही सही लग रहा होगा, लेकिन एक बार चेक कर लेंगे कि ये क्या ये एवरेज वॉल्यूम है या एवरेज से ज़्यादा वॉल्यूम है या एवरेज से कम कम, वो भी एक बार देख लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग एन एस सी के डेली चार्ट पे आ चुके हैं। तो देखो गाइज़ ये लगभग अप्रोक्सीमेट एवरेज वॉल्यूम में निकल के आ रही है आज की वॉल्यूम, और आज कंपनी फाइव परसेंट अप थी, अपर सर्किट में क्लोजिंग हुई है, दो रुपये के आसपास कंपनी ट्रेड कर रही है। तो देखो गाइस मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, ये जो दो लेवल्स आप लोगों को दिख रहे हैं two point four and one point nine, ये मैं आप लोगों को नो ट्रेडिंग जोन ही बोलूँगा, या तो फिर कंसोलिडेशन जोन। इसके बीच में अगर ट्रेड लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वन पॉइंट नाइन के आसपास बाई करके टू पॉइंट फोर के आसपास सेल कर सकते हो, लेकिन रिकमेंड मैं नहीं करूँगा। बाकी रिकमेंड मैं क्या करता हूँ, देखो अगर कंपनी यहाँ से स्लिप कर जाती है, वन पॉइंट नाइन से स्लिप कर जाती है तो वन पॉइंट फोर फाइव जो है एक काफ़ी सही सपोर्ट एरिया निकल के आ रही है कंपनी के लिए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ये। कंपनी ऐसे बाउंस बैक देगी, ठीक है। वैसे भी वन पॉइंट नाइन की जो सपोर्ट है ये काफ़ी मुश्किल है ये टूटना, लेकिन बाई चांस अगर स्लिप कर जाती है तो वन पॉइंट फोर फाइव से जब कंपनी बाउंस बैक देगी तब आप लोग बाई करके चल सकते हो for the target of one point nine and two point four. और अगर कंपनी यहाँ पे कंसोलिडेट करते करते वन टू पॉइंट फोर के ऊपर क्लोजिंग कर देती है देन आप लोग डेफिनेटली बाई करके चल सकते हो for the target of two point nine five, three point nine five, five point two zero and six point four zero. ये रहा आप लोग की target, as simple as that. कोई भी रॉकेट साइंस यहाँ पे नहीं है। तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys, and definitely guys stay safe.